So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज मैं चित्रांश दातीच, आप सभी का फ्रेंड एंड कंपेनियन, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ आज के इस लेक्चर में। हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आज कॉन्टिन्यूस टेंस को, और लास्ट जो मेरा लेक्चर था जिसके अंदर हम लोगों ने आधी स्टोरी को TRANSLATE कर लिया था और आधी स्टोरी को TRANSLATE करना भी बाकी है, उसके लिए मैंने आपको कहा था कि मैं दो दिन के बाद आपको उसके सारे के सारे आंसर्स बताऊंगा। तो जिन बच्चों ने कर लिया है उनको thank you very all the best, और जिन्होंने नहीं किया है अभी तक उस होमवर्क को तो जाके उस होमवर्क को कर लो, क्योंकि जैसे ही इसको दो दिन होंगे मैं अपने आप इसके आंसर डाल करके उसे पिन कमेंट में कर दूंगा। ठीक है गाइस, तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कॉन्टिन्यूस टेंस के बारे में। कॉन्टिन्यूस टेंस का मतलब होता है निरंतर, सतत या अपूर्ण वर्तमान काल। वैसे तो वर्तमान काल नहीं होता है, वर्तमान काल तो प्रेजेंट टेंस में आएगा। तो ऐसा कोई भी कार्य जो निरंतर या जारी अवस्था में दिखाई दे, ऐसा कोई भी कार्य जो निरंतर या जारी अवस्था में दिखाई दे, यानी कि वो कार्य पे जब वाक्य बने तब उस कार्य की स्थिति ऐसी होनी चाहिए कि वह कार्य चल रहा है, निरंतर है या जारी है। किसी भी कार्य का निरंतर या जारी होने से क्या तात्पर्य है कि वो कार्य शुरू तो हो चुका है लेकिन खत्म नहीं हुआ है उस समय तक जिस समय पर हम उस कार्य को लेकर के वाक्य का निर्माण कर रहे हैं। जैसे मेरा English पढ़ाना शुरू हो चुका है लेकिन अभी तक खत्म नहीं हुआ है, तो मेरी स्थिति क्या है, मैं English पढ़ा रहा हूं। अब अगर मैं कल की बात करूं कि कल सुबह साढ़े दस बजे मैं क्या कर रहा था, तो हमने देखा दस बजे लेक्चर शुरू हो गया था, सवा ग्यारह बजे लेक्चर खत्म हुआ, यानी कार्य प्रारंभ हो चुका था दस बजे, कार्य खत्म हुआ सवा ग्यारह बजे। तो साढ़े दस बजे मैं क्या कर रहा था, तो नेचुरल सी बात है मैं English पढ़ा रहा था। अगर इसी हिसाब से पूछूं कि कल साढ़े दस बजे मैं क्या कर रहा हूँगा, तो स्थिति वही रहेगी, दस बजे लेक्चर स्टार्ट होगा, ग्यारह बजे खत्म होगा, तो साढ़े दस बजे की स्थिति क्या होगी, मैं English पढ़ा रहा होऊंगा। चाहे पास्ट टेंस की बात हो, चाहे प्रेजेंट टेंस की बात हो, चाहे फ्यूचर टेंस की बात हो, वह साइकिल चला रहा है, लोग बाजार जा रहे थे, हम सब पढ़ाई कर रहे होंगे। ये इस तरह के जितने वाक्य बनते हैं जिसमें रहा था, रहा, रही थी, रहे थे दिखाई दे, रहा हूं, रहे हैं, रही है दिखाई दे, हाँ, रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे दिखाई दे, ये सारे के सारे सेंटेंसेस कॉन्टिन्यूस टेंस में चले जाते हैं। अब जब हम देखते हैं कि कार्य की स्थिति से तो हमें पता चल गया कि कॉन्टिन्यूस टेंस है, लेकिन समय की स्थिति से भी हमें पता होना चाहिए पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है या फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस है। तो अगर मैं कहूं रहा था, रही थी, रहे थे। अगर इस तरह के चिन्ह दिखाई दे तो समझ लीजिए बात चल रही है पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की। अगर इसी जगह दिखाई दे रहा है, रही है, रहे हैं या रहा हूं, तो इसका मतलब समझ लीजिए कि भाई यहां पर बात चल रही है किसकी, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की। रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे। अगर ऐसा दिखाई देता है तो इसका मतलब बात चल रही है फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस की। तो यहां पर मेन जो शब्द हमें मिलता है वो शब्द हमें मिल जाता है रहा, जो किसी भी कार्य के निरंतर होने का संकेत देता है कि वह कार्य जो है वो निरंतर जारी अवस्था में है या कॉन्टिन्यूटी में वह कार्य दिखाई दे रहा है। अब यहां पर हम लोगों ने कल के लेक्चर में एक बात की थी कि पांच तरह की वर्ब्स होती हैं जो कभी भी कॉन्टिन्यूअस टेंस में नहीं जाती हैं, यानी कि इन पांच तरह की वर्ब्स को कभी भी कॉन्टिन्यूअस टेंस में नहीं लिखा जाना चाहिए। वो कौन-कौन सी है? सबसे पहली है वर्ब्स ऑफ परसेप्शन, यानी इंद्रियों के कार्य। तो see, hear, smell, taste, feel, ये सब जो है कभी भी इनमें आईएनजी नहीं लगता है, यानी इनको आईएनजी की तरह क्रिया के रूप में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। सी का सीइंग नहीं बना सकते, हियर का हियरिंग नहीं बना सकते, स्मेल का स्मेलिंग नहीं बना सकते, टेस्ट का टेस्टिंग नहीं बना सकते, फील का फीलिंग नहीं बना सकते। ऐसे ही हम देखते हैं वर्ब ऑफ अपीयरेंस, कि मैं कैसा दिखाई दे रहा हूं, मैं कैसा लग रहा हूं, मैं कैसा प्रतीत हो रहा हूं, ये जो वर्ब्स हैं ये कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं जाएंगी। क्यों? क्योंकि जैसा मैं दिख रहा हूं ये एक स्थिति है। भाई मैं अच्छा दिख रहा हूं, मैं बुरा दिख रहा हूं, मैं लंबा दिख रहा हूं, मैं नाटा दिख रहा हूं, ये तो एक स्थिति है ना, इसमें कोई कार्य निरंतर कैसे हो सकता है? कोई कार्य निरंतर तब होता है जब कर्ता उस कार्य को सक्रियता से करता जाए, और जब तक वह करता जा रहा है, जब तक किसी एक्शन को परफॉर्म करते जा रहा है, तब तक वो एक्शन परफॉर्म हो रहा है। जैसे उसने परफॉर्म करना बंद कर दिया, अब वो एक्शन रुक गया। ये तो निरंतरता की परिभाषा हुई ना। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, जब तक मैं पढ़ाता रहूंगा मैं कहता जाऊंगा मैं पढ़ा रहा हूं। जब मैंने पढ़ाना बंद कर दिया कि चलो ठीक है भाई अब कल मिलते हैं, तब थोड़ी कह सकता हूं कि पढ़ा रहा हूं। तो कर्ता जहां सक्रियता से किसी एक्शन को परफॉर्म कर रहा है, जब तक वो परफॉर्म करता रहेगा तब तक कार्य जारी या निरंतर रहेगा। जैसे ही परफॉर्म करना बंद कर दिया वह कार्य समाप्त हो जाएगा, रुक जाएगा। अब मैं जैसा दिखाई दे रहा हूं, जो मेरी अपीयरेंस है, जैसा मैं दिख रहा हूं, बताओ इसमें कौन से कार्य की निरंतरता हो रही?
कोई कार्य नहीं है जो निरंतर हो रहा है, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पे देखने को मिलती है कि अपीयरेंस के अंदर लुक, रिजेंबल, सीम, अपीयर इत्यादि जो वर्ब्स हैं वो कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं जाती हैं। ऐसे ही हमारी है वर्ब्स ऑफ इमोशन, यानी कि जिनमें हम अपने भाव दर्शाते हैं, अपनी भावनाओं को बताते हैं। Want, desire, wish, hate, hope, like, refuse, believe, doubt, mind, care, adore, appreciate, admire, fear, expect, ये सारे के सारे आपके इमोशंस हैं, आपके भाव हैं। ये और इनसे मिलती जुलती हुई वर्ब्स जो है वो कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं जाती है, उन्हें आईएनजी के साथ नहीं लिखा जाता। ऐसे ही है वर्ब्स ऑफ थिंकिंग। अब आपने कहा कि सर यहाँ पे थिंकिंग क्यों लिख दिया, क्योंकि यहाँ पर मैंने इसे जेरेंड के रूप में लिखा है। और जब मैं किसी भी क्रिया का कर्ता स्वरूप या संज्ञा स्वरूप जब लिखता हूं, कर्म स्वरूप, कर्ता स्वरूप या संज्ञा स्वरूप जब मैं लिखता हूं तब मैं उसमें आईएनजी लगा सकता हूं, लेकिन जब मैं उसे क्रिया की तरह लिखता हूं तो आईएनजी नहीं लगा सकता। यानी कि अगर मुझे जेरेंड बनाना है, जेरेंड मैंने अपने सबसे पहले लेक्चर के अंदर, सॉरी सेकंड या थर्ड लेक्चर में बताया है, उसमें जाके आप आराम से देख सकते हैं जेरेंड्स क्या होते हैं, ठीक है। तो जेरेंड की तरह अगर मैं लिखना चाहूं तो लिख सकता हूं, लेकिन किसकी तरह नहीं लिख सकता, क्रिया की तरह अगर लिखना चाहूं तो क्रिया के रूप में मैं आईएनजी फॉर्म लगा के इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो थिंक हो गया, सपोज हो गया, agree, consider, trust, remember, forget, know, understand, realise, recollect, ये कुछ ऐसी वर्ब्स हैं जो हमारी थिंकिंग को दर्शाती हैं और इन्हें कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं लिखना चाहिए। नेक्स्ट हमारा आ जाता है वर्ब्स ऑफ पोजेशन। तो जब बात होती है वर्ब्स ऑफ पोजेशन की, तो कोई भी ऐसी चीज जो या तो मेरे अधिकार में है या उस चीज का मेरे पास स्वामित्व है, मालिकाना हक है। अब मेरे पास यहां पे दो चीजें हैं, एक है ये घड़ी और एक है ये स्टाइलस। अब जब मैं घड़ी की बात करता हूं तो ये घड़ी मेरे पास है अभी, राइट नाउ किसके पास है ये घड़ी? मेरे पास है, मैंने पहन रखी है, तो मेरे पोजेशन में है ये। लेकिन क्या इसकी मेरे पास ओनरशिप है? तो हाँ भाई, पैसा देके घड़ी खरीदी भी मैंने और अधिकार में या हक में भी मेरे ही अभी मेरे पास ही है। तो इसके लिए मैं दोनों तरीके के यूज कर सकता हूं, बिलोंग और ओन दोनों का इस्तेमाल कर सकता हूं। लेकिन अब अगर मैं बात करूं स्टाइलस का, तो ये स्टाइलस मेरे अधिकार में, मेरे हक में है, अभी ये मेरे पास है, मेरे पोजेशन में है, लेकिन इसका मालिकाना हक मेरे पास नहीं।
ये है किसका वास्तविकता में? ये तो Learn and Share का है, ये मेरा थोड़ी है, मेरा पर्सनल थोड़ी है, मैंने थोड़ी खरीदा इसे, मैंने थोड़ी इसके पैसे दिए थे, लेकिन अभी ये मेरे पोजेशन में है, मेरे अधिकार में है। तो मैं कहूंगा I have a stylus, मेरे पास एक स्टाइलस है, यानी कि ये चीज मेरे पोजेशन में है, लेकिन इसका स्वामित्व या मालिकाना हक मेरे पास नहीं है। और जब मैं बात करूंगा इस घड़ी की, तो ये मेरे पास है भी सही और इसका स्वामित्व या मालिकाना हक भी मेरे पास ही है। तो ये डिफरेंस दोनों देखने में जगह में मिलता है। तो ओ, ओन, इन दो का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब किसी चीज को हमने खरीदा हो। बाकी बिलोंग का भी इस्तेमाल तब कर सकते हो जब किसी चीज को खरीदा हो। पजेस, कंटेन और हैव, आपने चाहे खरीदा है चाहे नहीं खरीदा है, लेकिन कोई चीज आपके पास है तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, बस इनका इस्तेमाल आईएनजी फॉर्म में नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ये पांच तरह की मेजरली वर्ब्स हैं, जिन्हें मेजरली इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मुख्यतः ये पांच है, इसके अलावा एक दो तरह की और है, वो आप लोगों पे छोड़ता हूं मैं। चलो होमवर्क, चलो चलो चलो, ठीक ठीक, चलिए ये आपका होमवर्क है। Find out rest of the verbs, such rest of such verbs. इस तरह की और जो वर्ब्स हैं, इस तरह की और जो वर्ब्स हैं उनकी कैटेगरीज है, उसे फाइंड आउट कीजिए, उसे ढूंढिए and write in comment box. और जितनी तरह की वर्ब्स आपको मिलती हैं या इनके अलावा और जो वर्ब्स आपको मिलती हैं उन्हें कमेंट बॉक्स में लिखिए। आप खुद से पढ़ेंगे, खुद से ढूंढेंगे तो कम से कम मुझे इतना विश्वास रहेगा कि वो आपको याद हो गई, क्योंकि आपने खुद ने ढूंढ के उन्हें पढ़ा है और लिखा भी है, राइट भी करा है, तो स्पेलिंग भी याद हो जाएगी। ठीक है गाइस, तो आपको ये होमवर्क की तरह इस काम को एक तो करना है कमेंट बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कॉन्टिन्यूस टेंस स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा टेंस आएगा past continuous tense. Past continuous tense जो है उसमें भूतकाल में जब भी कोई क्रिया जारी थी, भूतकाल में जब भी कोई कार्य जारी या निरंतर अवस्था में था, उसे मैं बताते हैं। अब उसके लिए किस तरह के सेंटेंस स्ट्रक्चर का इस्तेमाल होता है? यदि वाक्य सकारात्मक हो, यदि कोई कहे कि मैं कोई कार्य कर रहा था, है ना, यानी कि सब्जेक्ट है जो किसी वर्ब को यानी एक्शन को परफॉर्म कर रहा था, तो वहां पर वाक्य सकारात्मक हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? मैं कल पाठ पढ़ रहा था। ठीक है, ये मेरा वाक्य हो गया, मैं कल पाठ पढ़ रहा था। अब इसमें मेरे को क्या क्या ढूंढना है? सबसे पहला सब्जेक्ट कौन? मैं। अब मैं के साथ वॉज या लगाना है या वर लगाना है, ये एक बार देख लेंगे। वर्ब क्या है? पढ़ रहा था, ये हमारी वर्ब है, पढ़ाई करने का काम कर रहा था। अच्छा, क्या पढ़ रहा था? तो भैया पाठ पढ़ रहा था, ये मेरा ऑब्जेक्ट हो गया। कब पढ़ रहा था? तो कल पढ़ रहा था, तो ये मेरा एडवर्ब हो गया, क्रिया विशेषण हो गया, जो क्रिया के होने का समय बता रहा है। English में लिखते समय कैसे लिखूंगा? आई को English में लिख दूंगा, मैं को English में लिख दूंगा आई, आई के साथ वॉज या वर में से लगता है वॉज। उसके बाद में क्या है? पढ़ रहा था, पढ़ने को English में क्या कहते हैं? रीड। और रीड के साथ मुझे क्या लगाना है? आईएनजी, तो रीड का हो गया रीडिंग। उसके बाद ऑब्जेक्ट है, तो क्या पढ़ रहा था मैं? लेसन, पाठ पढ़ रहा था। पाठ को English में क्या बोलते हैं? लेसन। कब पढ़ रहा था? यस्टरडे। कल के लिए क्या आ गया? यस्टरडे आ गया। ठीक है गाइस, इस तरीके से हम अपना सेंटेंस बना सकते हैं, I was reading lesson yesterday. अब आप इसे थोड़ा बेटर बनाना चाहते हैं तो ऐसा लिख सकते हैं, I was reading a lesson yesterday, मैं कल एक पाठ पढ़ रहा था। ऐसे इस वाक्य को बनाया जा सकता है। अब जब हम बात करेंगे नेगेटिव सेंटेंस की, जब हम बात करेंगे नकारात्मक वाक्य की कि जहां कोई कार्य होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था, तो मैं कहता हूं मयंक टीवी, वैसे मैं चाहूं तो टेलीविजन भी लिख सकता हूं, लेकिन शॉर्ट में टीवी लिख रहा हूं। मयंक टीवी नहीं देख रहा था। जरा दो मिनट के लिए रुकता हूं, फटाफट इसमें से कौन सा सब्जेक्ट है, कौन सा वर्ब है, कौन सा ऑब्जेक्ट है, इन तीनों को चूज करो और उसे नीचे बना करके फटाफट से एक बार कमेंट बॉक्स में आंसर लिख के मुझे बताओ। ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिखना बेटा, सी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जो भी कर रहे हो प्लीज कमेंट बॉक्स में करना, लाइव चैट में मत करना। आज शायद मैं आपके लाइव चैट देख नहीं पाऊंगा, ठीक है, तो इसलिए फटाफट से इसको कर लो जल्दी। चलिए तो देखते हैं इसको। सबसे पहले सब्जेक्ट मांग रहा है तो मैंने यहां से अपना सब्जेक्ट चूज कर लिया मयंक। तो सबसे पहले मैं ले आया मयंक। मयंक के बाद आ गया, मयंक के अकॉर्डिंग वॉज लगाऊं कि वर लगाऊं, तो वॉज, not का नॉट आ गया। देख रहा था मेरा क्या है, वर्ब है, और वर्ब की कौन सी फॉर्म लगानी है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। देखने को English में कहते हैं वॉच।
और आईएनजी उसमें लगाया तो क्या बन गया, वॉचिंग। अब देखो कितनी शानदार बात है कि देखने के लिए दो वर्ब्स है मेरे पास, एक है सी, एक है वॉच। सी के लिए मैंने कहा कि इसके अंदर आईएनजी नहीं लग सकता, तो अब इसका मतलब क्या हुआ, मैं सी का इस्तेमाल कर ही नहीं सकता था, यहां मैं कह ही नहीं सकता था कि मयंक वॉज नॉट सीइंग, ऐसा तो बोल ही नहीं सकता था ना। तो मैंने क्या करा, मैंने सी का इस्तेमाल करा ही नहीं, मैंने वॉच का इस्तेमाल कर लिया, क्योंकि वॉच के साथ वॉचिंग हो सकता है। ऐसे ही हम लोगों ने भी एक वर्ब पढ़ी, हियर का हियरिंग नहीं बनता, कोई बात नहीं, हम हियर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जाओ खुश रहो अंग्रेजी वालों, खुश रहो। हम बोलेंगे ही नहीं हियरिंग, हम हियर की जगह लिसन का इस्तेमाल करेंगे और हम कह देंगे आई वॉज लिसनिंग म्यूजिक। क्या बोल देंगे, आई वॉज लिसनिंग म्यूजिक। वैसे I was listening to the music होता है, लेकिन बोलचाल की भाषा में I am, what are you doing, I am listening music, ऐसे बोल देते हैं, ठीक है। वैसे लिसनिंग टू द म्यूजिक होना चाहिए। मयंक वॉज नॉट वॉचिंग, क्या नहीं देख रहा था भैया, तो टीवी नहीं देख रहा था, तो मैं यहाँ पे सीधा टीवी लगा लेता हूँ, फुल स्टॉप, मेरा सेंटेंस खत्म। Mayank was not watching TV. किसी ने सीइंग तो नहीं कर दिया है कमेंट के अंदर, चेक कर लेना भाई, कहीं गलती से सी की जगह सीइंग तो नहीं हो गया है कि सर देखने के अर्थ में सी और आईएनजी लगा दिया हो, क्योंकि आज ही बताया है कौन कौन सी ऐसी वर्ब है जिनमें आईएनजी का प्रयोग नहीं करना है, ध्यान रखना है। चलिए इसके अंदर देखते हैं, क्या वह नाटक पढ़ रहा था? हाँ, क्या वह नाटक पढ़ रहा था? इसके अंदर अब हमें क्या मिलेगा, तो वॉज वर में से लगाओ, सबसे पहले लग गया ही, ही के अकॉर्डिंग यहाँ आ गया वॉज, उसके बाद में पढ़ने के लिए आ गया रीडिंग, और नाटक के लिए आ गया ड्रामा। क्या वह नाटक पढ़ रहा था, लास्ट में आ गया question mark, was he reading drama. अब देखो यहां पर इसे और ज्यादा स्पेसिफिक करने के लिए अ ड्रामा कर लो, was he reading a drama, और अ ड्रामा का मतलब होता है एक नाटक की किताब, ठीक है। नाटक पढ़ रहा था मतलब नाटक की किताब को पढ़ रहा था, ऐसी किताब जिसमें नाटक लिखे गए। अगला वाक्य हमारा क्या आता है, क्या वह काम नहीं कर रहा था? क्या वह काम नहीं कर रहा था? इसे चेंज करो फटाफट से एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर। चलो कमेंट बॉक्स में बनाओ, इसका क्या बनेगा, क्या वह काम नहीं कर रहा था? फटाफट से चेंज कर दो, क्या वह काम नहीं कर रहा था? तो सबसे पहले सब्जेक्ट वह, ही, वॉज और वर में से वॉज, नॉट की जगह नॉट. काम करने को क्या कहते हैं? तो डू कहते हैं, और डू के आगे I N G लगा तो बन गया doing. Was he not doing. Object में अब इस काम को क्या कहेंगे? इस काम को कहेंगे वर्क। लास्ट में आ गया question mark. Was he not doing work, क्या वह कार्य नहीं कर रहा था या वह क्या वह काम नहीं कर रहा था। ठीक है इस, इस तरीके से चारों तरह के सेंटेंसेस को हम लोग बहुत ही आसानी से, बहुत ही इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए एक दो वाक्य आपको मैं करके बताऊंगा यहाँ पे, और उसके बाद बाकी के वाक्यों को आपको करना है। आज मैंने थोड़ी सी वाक्यों की संख्या अब आप लोगों के लिए बढ़ा दी है। अब आप लोगों के लिए क्यों बढ़ा दी है मैंने वाक्यों की संख्या? वो इसलिए बढ़ा दी है बेटा ताकि अब आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकें। पहले ये था कि भाई दस वाक्य लिख लो बहुत है, आज से आप बीस वाक्य लिखेंगे, और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे कोशिश करूंगा मैं कि वाक्यों की संख्या और ज़्यादा बढ़ाते चलूं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर पाएँ। क्योंकि अब यहाँ पर लिखने का मतलब केवल लिखने से नहीं रहा, वो तो स्टार्टिंग के पाँच छः लेक्चर में हमें आ चुका है लिख-, लिखना कैसे है। लेकिन यह बात यह है कि लिखना है कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा सोच करके, यानी कि अब हमारी जंग जो है वो केवल English लिखने मात्र की नहीं रही, English लिखने के साथ साथ कम से कम समय में अच्छी से अच्छी और ग्रामेटिकली एक्यूरेट English लिखने के बारे में अब बात हो रही है। ठीक है गाइस, तो चलिए देखिए, जब मैं स्कूल जा रहा था, तो मैं पहले इस वाक्य को लिख लेता हूं, मैं स्कूल जा रहा था, क्या बनेगा? I was going to school. अब जब के लिए क्या आ जाएगा? तो जब के लिए सीधा ही आ जाएगा व्हेन. तो when I was going to school, जब मैं विद्यालय जा रहा था। ठीक है, इस तरीके से इस वाक्य को बनाना है। ऐसे अगर नकारात्मक आ जाए तो कैसे बनाओगे? मैं अपने कमरे में बैठकर पत्र नहीं लिख रहा था। तो वाक्य क्या है? मैं पत्र नहीं लिख रहा था। ठीक है, अब अपने कमरे में बैठकर को आप कैसे दर्शाओगे वो आपको एक बार देखना है। ठीक है, अब अगला जैसे ही आ गया कि वे मैदान में बैठकर अखबार नहीं पढ़ रहे थे, तो मूल वाक्य क्या है? वे अखबार नहीं पढ़ रहे थे, ये हमारा मूल वाक्य है। ठीक है, अब मैदान में बैठकर इसको आप English में कैसे दर्शाओगे देखो एक बार। नौकर बाजार से सब्जी नहीं ला रहा था, इसमें मूल वाक्य क्या है? नौकर सब्जी नहीं ला रहा था। एक्स्ट्रा जानकारी क्या है? बाजार से। इसको English में कैसे इंक्लूड करना है वो एक बार आपको देखना है, विचार करना है। क्या आसमान में सितारे चमक रहे थे, है ना? इन सब के लास्ट में क्या है? ये खड़ी पाई नहीं है, ये क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे सब में। ओके, सब में प्रश्नवाचक चिन्ह है लास्ट। क्या आसमान में सितारे चमक रहे थे?
तो इसमें क्या सितारे चमक रहे थे, इतना ही वाक्य है, आसमान में एक्स्ट्रा है, आपको उसको लिखना है। और इसको मैंने सिखाया है, देखो भाई कल के लेक्चर में हमने बहुत सारी अतिरिक्त चीजें आई थी हमारे पास, जिनको हमने जैसे तैसे सेटल डाउन करके कैसे न कैसे करके उसे वाक्य का अंग या वाक्य का हिस्सा बनाया है। इसलिए अब ऐसे ही वाक्य आपको आगे दिखाई देंगे। क्या ठंडी हवा चल रही थी, क्या ठंडी हवा चल रही थी गली में, इसको English में कैसे लिखोगे इसे आपको देखना है, ठीक है। क्या वह लड़का इस गली में क्यों खड़ा था, तो वह लड़का क्यों खड़ा था, मूल वाक्य यह है। फिर आ जाएगा इस गली में। तुम्हारे पापा इतनी जोर जोर से क्यों चिल्ला रहे थे, तो तुम्हारे पापा में से केवल वैसे तो देखा पापा क्यों चिल्ला रहे थे, मूल वाक्य यही है। अब इतनी जोर जोर से को English में क्या कहोगे और तुम्हारे के लिए कौन सा जो एडजेक्टिव प्रोनाउन है वो आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। राहुल क्यों चल रहा था, अब धीरे धीरे को अलग से क्या कहोगे वो देखो, ठीक है गाइस। तो ये आपके टोटल ट्वेंटी सेंटेंसेस हैं, पांच पांच सेंटेंस सभी तरह के हैं, पांच अफर्मेटिव, पांच नेगेटिव, पांच इंटेरोगेटिव और पांच इंटेरोगेटिव नेगेटिव हैं। ये पांच पांच सेंटेंस है, इन सभी का आपको क्या करना है, English में अनुवाद करना है। चलिए एक बार आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं साइड में हट रहा हूं। ये आपके नकारात्मक हैं, ये पांचों आपके प्रश्नवाचक हैं और ये पांचों के पांचों आपके प्रश्नवाचक नकारात्मक हैं। इन 20 वाक्यों को आपको कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है, कमेंट बॉक्स में आपको इनको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो आज के हमारे दो होमवर्क क्या हो गए, एक तो आपको स्टेटिव वर्ब्स बतानी है, स्टेटिव वर्ब्स वही हैं जो कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं लिखी जाती हैं, उन्हें स्टेटिव वर्ब्स कहा जाता है। एक तो ये काम करना है और दूसरा काम ये करना है, 20 सेंटेंसेस हैं, इनको आपको TRANSLATE करना है। और हर बार की तरह डेफिनेटली इस बार भी जो हमारा अगला लेक्चर आएगा उसके अंदर मैं सारे के सारे जो सेंटेंसेस हैं उनको English में कैसे TRANSLATE किया जाता है उसे डिस्कस करूंगा। तो I hope आज का लेक्चर थोड़ा सा शॉर्ट है लेकिन स्वीट है, क्योंकि आज हमने पिछले लेक्चर के आंसर अभी डिस्कस नहीं किए, इसलिए लेक्चर थोड़ा सा शॉर्ट हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग उसके आंसर्स भी डिस्कस करेंगे, 20 सेंटेंसेस के आंसर डिस्कस करेंगे, तो डेफिनेटली थोड़ा सा लेंथ लेंथी होगा। और साथ ही साथ हम क्या देखेंगे, साथ ही साथ हम लोग प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस के सेंटेंसेस भी देखेंगे और उसकी भी प्रैक्टिस करेंगे। तो I will see you tomorrow, till that take care, take care of yourself, bye bye, I will see you soon.